जीले के ब्योहारी पुलिस ने अंदे हत्या गुप्ती सुलचाते हुए प्रेमी को ग्रफतार किया है जो अपने प्रेमी का से पीचा छुडाने के लिए सुनियोज तरढंग से गला रेत कर हत्या कर फरार हो गया था जिसे पुलिस ने ग्रफतार कलिया है जो अब सलाकों के पीछे अपनी गुनाहों की सजाकाट्रा है विहारी थाना शेत्र के खड़ा निवासी माया पटेल का पती छे माह पहले मुंबई कमाने गया था इस दोरान माया के माइकी के पास रहने वाले सोनु उसमे नरेंद पटेल से प्रेम ट्रसंग हो गया और यह प्रेम ट्रसंग जल लगा वीज अप्रेल को माया ने सोनु के घर आकर रहने का जिद करने लगी जिस पर सोनु ने उससे तयार होकर आनि को कहा और बैइक में बिठाकर घर ले जाने की बाग्यकर रेल्वे पुल जरोसी के पास लेज़ाकर माया की गले पर हमला कर हत्या कर दिया और उस इसने सोनों के खिलाफ हक्या का मामला दर्च कर उसे ग्रान थाना मायनपूर जीला उंब्रे अग्रपतार कर न्याले में पेश कर धे जेल देज दिया गया है। पती राज कुमर्क पतेल की रूप में शिनापत वई उसको गल्य में धारदार हतियार से चोच पहुचा के और उसको हत्या की गईगी। हत्या के संबन्द में टी आई विखरी और स्टी विखरी विखरी दार एक टीम्स के साथ बहुत वारी की से इन्वेस्टिगेशन किया गया और कडियों को विवेचनाओं को तक्मी की रूप से जोगते हुए संदेर सोनू पटै जिसके महिला पे साथ संब्र gereal उसको रिरवतार मिलिए महिला कंबाईल ó और महिला के जो चान्दी के गिन में बैख उस सब परामद हो चुके हैं और आरूपी को गृफतार करते हैं और आज अभी निया एले पिश के लिए जिस महिला कसा संबन उसको रास्ते से हटाने के लिए उस निच्ट रहे हैं महिला इस्थाई रूप से सौनु पटेल के साथ रहने के लिए दबाव डाल रही थी जिसकी वज़े से जिसक के कारण सौनु ने उसको रास्ते से अटाने के लिए उसकी हत्या करते हैं शेडोल से दीपक कुमार गर की रिपोर्ट